प्रिय दर्शकों, हमारे Shriman Narayan ज्योतिष स्थान में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं वार्षिक राशिफल दो हज़ार बाईस में कैसा रहेगा मेष राशि वालों के लिए यह पूरा वर्ष। ग्रहों की स्थिति क्या होगी, उसका फल क्या मिलेगा, कैसा रहेगा आपका व्यवसाय, नौकरी, संतान की स्थिति कैसी रहेगी इस वर्ष आपका, बिजनेस में कैसा रहेगा, सफलता क्या मिलेगा, किन चीज़ों का आपको ध्यान देना चाहिए, राजनीति में क्या सफलता मिलेगा, आपका स्वास्थ्य दो हज़ार बाईस में कैसा रहेगा और दो हज़ार बाईस में ग्रहों की स्थिति क्या होगी। वार्षिक फल देने वाले ग्रह राहु, केतु, शनि और बृहस्पति की स्थिति क्या रहेगी, कब ये वक्री होंगे, कब मार्गी होंगे, कब किस घर में जाएंगे और क्या फल आपको देंगे, अच्छा देंगे, खराब देंगे और क्या उपाय करना चाहिए पूरे वार्षिक जो आपका वार्षिक फल अच्छा रहे। अब हम आपको बताते हैं कि पहले आप ग्रहों की स्थिति जान लीजिए, ग्रह वर्ष भर कहाँ रहेंगे, इसका क्या फल मिलेगा, फिर उसका पूरा हम फल आपको बताते हैं। इस वर्ष बृहस्पति नौ अप्रैल दो हज़ार बाईस तक आपके लाभ स्थान में बैठे रहेंगे, जो कि आपको निरंतर लाभ देते रहेंगे। हर प्रकार से सफलता मिलेगी, उन्नति होगी, मन चाहा फल मिलेगा। अगर आप कोई परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। अगर आपकी संतान कोई परीक्षा की तैयारी कर रही है तो उसको भी सफलता मिलेगी। संतान का योग अगर अप्रैल नौ अप्रैल तक आप योग बनाना चाहते हैं तो बहुत अच्छा योग है, आप बना सकते हैं, जिसमें आपको विदेश यात्राएं भी करने के योग बन सकते हैं। बहुत अच्छा समय है। नौ अप्रैल तक हर प्रकार से सफलता मिलेगी। बृहस्पति की पांचवी दृष्टि आपके पराक्रम पर है, पराक्रम से किए हुए कार्य में सफलता मिलेगा। भाई की उन्नति होगी, भाई से प्रेम रहेगा और मित्रों से भी आपको लाभ होगा। नौवीं दृष्टि बृहस्पति की आपके सप्तम पर है, जो कि विवाह इत्यादि अगर नहीं हुआ है तो होने की पूरी संभावनाएं बन रही हैं आपके। कहीं प्रेम संबंध चल रहा है तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। अगर पार्टनर में कोई बिजनेस करना चाहते हैं तो नौ अप्रैल तक बहुत अच्छा रहेगा, आप कर सकते हैं। बृहस्पति की सातवीं दृष्टि संतान पर है, संतान की उन्नति होगी, बहुत अच्छा रहेगा। आपके विद्या बुद्धि में मन लगेगा, चारों तरफ आपका प्रभाव रहेगा। लेकिन नौ अप्रैल के बाद बृहस्पति आपके स्वगृही होकर के खर्च में चले जाएंगे, जो कि आपका शुभ कार्यों में खर्च बढ़ जाएगा। घर में कुछ मांगलिक कार्य होंगे, आप कोई लग्जरी सुविधाएं, गाड़ी या मकान इत्यादि भी आप खरीद सकते हैं। आपका भोग इत्यादि यानी कि लग्जरी सुविधाओं में आपका खर्च अधिक बढ़ जाएगा। बृहस्पति शुभ कार्यों में खर्च बढ़ा सकते हैं। बृहस्पति द्वादश में बैठेंगे, विदेश यात्राओं का भी योग बनाने के पूरा चांस बनाएंगे। नौ अप्रैल के बाद भी विदेश का पूरा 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 वर्ष आपको विदेश जाने का, यात्रा करने का योग बना रहेगा। पूरे वर्ष दो हज़ार बाईस में नौ अप्रैल के बाद शुभ कार्यों में धन आपका खर्च होता रहेगा। आपके मकान लेने के या वाहन इत्यादि लेने के भी अच्छे चांस है। आपको राजकीय क्षेत्रों में भी सफलता मिल सकती है। बृहस्पति की पांचवी दृष्टि आपके प्रॉपर्टी पर है, जो कि प्रॉपर्टी में सुख सुविधा में, लग्जरी सुविधा में, वाहन में भी आपका धन खर्च हो सकता है वर्ष दो हज़ार बाईस में। सातवीं दृष्टि शत्रु पर है। आपका रोग अगर कोई दिक्कत दे रहा है तो नौ अप्रैल दो हज़ार बाईस के बाद आप ठीक हो सकते हैं। बृहस्पति की दृष्टि जहां देखती है वहां अमृत बना देता है। शत्रु पर आपका विजय मिलेगा। अगर आपका मुकदमा इत्यादि कहीं चल रहा है तो आपको सफलता मिलेगी, विजय मिलेगा, शत्रु पर विजय रहेगा, रोग शांति होगी और मन प्रसन्न रहेगा। नौवीं दृष्टि अष्टम पर होने की वजह से आपकी जो गुप्त चिंताएं अगर हैं तो नौ अप्रैल के बाद खत्म हो जाएंगी। आपका मन प्रसन्न रहेगा। घर में कोई मांगलिक कार्य करने के भी पूरे संभावनाएं बन रही हैं। अब हम आपको बताते हैं कि वर्षफल शनि की क्या स्थिति रहेगी दो हज़ार बाईस में मेष राशि वालों के लिए। इस वर्ष शनि आपके पत्री में पूरे वर्ष मकर राशि में विराजमान रहेंगे, जो दसवें घर में रहेंगे। दसवां स्थान बिजनेस का है। स्वगृही होने की वजह से आपको अच्छी सफलता देंगे। मान प्रतिष्ठा समाज में बढ़ा रहेगा, उन्नति होगी। और नौकरी बिजनेस अगर आप करना चाहते हैं तो यह समय अच्छा रहेगा। दो हज़ार बाईस में आपकी उन्नति होगी। कोई नया आपको बिजनेस करने का संभावनाएं भी बन सकती हैं। अगर नया अवसर आपको मिल रहा है तो करना चाहिए। नौकरी में भी इस वर्ष आपकी पदोन्नति हो सकती है। शनि की तीसरी दृष्टि कुछ खर्च पर है। थोड़ा सा इस वर्ष आपके भाग दौड़ ज्यादा रहेगा। पैरों में कभी कभी दर्द की भी संभावनाएं आपको बन सकती हैं। शनि की सातवीं दृष्टि चतुर्थ पर होने की वजह से आपके थोड़ा इस वर्ष माता को थोड़ा सा कष्ट शनि दे सकते हैं। माता को सफलता मिल सकती है। अगर आप कोई मकान इत्यादि ले रहे हैं तो सफलता जबरदस्त है। थोड़ा सा उसका कागज पत्र देख कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। दसवीं दृष्टि शनि की सप्तम पर होने की वजह से इस वर्ष आपके बिजनेस में अच्छी सफलता मिलेगी। पत्नी के कभी कभी स्वास्थ्य में थोड़ी सी थकावट या बाधाएं आ सकती हैं, लेकिन अच्छी सफलता मिलेगा। इस वर्ष आपका दाम्पत्य जीवन सुखी रहेगा। हर प्रकार से आपको शनि इस वर्ष सफलता देंगे। अब हम आपको बताते हैं कि इस वर्ष राहु क्या फल देंगे आपको पूरे। इस वर्ष ग्यारह अप्रैल दो हज़ार बाईस तक राहु आपके धन स्थान, कुटुंब स्थान पर बैठे हुए हैं, जो कुटुंब को लेकर अधिक खर्च बढ़ा रहेगा। कुटुंब से कभी कभी विवाद की संभावनाएं भी बनी रहेंगी ग्यारह अप्रैल तक। इसके बाद राहु आपके लग्न पर ही आ जाएंगे। राहु लग्न पर आएंगे, जो कि आपको थोड़ा सा क्रोध, चिड़चिड़ापन ये भी आपको दे सकते हैं। कभी कभी सर में भी पीड़ा हो सकती है और कभी कभी अनिद्रा और मानसिक टेंशन की संभावनाएं भी बनेंगी ग्यारह अप्रैल के बाद। इससे पहले द्वितीय में है, जो कि धन खर्च को लेकर भी आप कभी कभी परेशान हो सकते हैं, लेकिन अचानक धन की वृद्धि भी इस वर्ष आपकी हो सकती है। राहु की पंचम दृष्टि संतान को, कभी कभी राहु आपको संतान को लेकर भी चिंतित हल्का सा बना सकते हैं। सातवीं दृष्टि पत्नी पर है। कभी कभी आपको दाम्पत्य जीवन में उतार चढ़ाव, टेंशन और कलह की भी संभावनाएं राहु दे सकते हैं। नौवीं दृष्टि भाग्य पर होने की वजह से आपके भाग्य में थोड़ी सी रोड़ा के बाद आपको सफलता मिलेगी। हर कार्य में थोड़ा सा विलंब के बाद लाभ होगा आपको। राहु आपके न तो ज़्यादा खराब हैं न अच्छे हैं, मीडियम फल देंगे। केतु की स्थिति आपके ग्यारह अप्रैल तक अष्टम में होने की वजह से शारीरिक पीड़ा की संभावनाएं बन सकती हैं, गुप्त रोग की संभावनाएं हो सकती हैं। आपको अपने सेहत पे ध्यान रखना है, गुप्त चिंताओं पे ध्यान रखना है। प्रॉपर्टी को लेकर कुटुंब से थोड़ी सी विवाद की भी संभावनाएं बन सकती हैं। अब हम आपको बताते हैं कि इस वर्ष ओवरऑल चारों ग्रह के आपको फल दे सकते हैं। इस वर्ष ज्यादातर आपका बहुत अच्छा रहेगा, शरीर ज्यादातर आपका स्वस्थ रहेगा, धन की वृद्धि होगी, परिवार में मांगलिक कार्य हो सकते हैं, भाइयों की उन्नति होगी, अपने किए हुए कार्यों में सफलता मिलेगा, मित्रों से आपको लाभ होगा। सुख, भूमि, भवन, वाहन, माता और पिता का अच्छा सुख इस वर्ष आपको मिलेगा। माता के कभी कभी शारीरिक पीड़ा हो सकती है। आप कोई भी कार्य, प्रॉपर्टी अगर ले रहे हैं तो थोड़ा जल्दीबाजी न करें, कागज पत्तर देख कर ही ले तो ज़्यादा अच्छा होगा। संतान में सफलता मिलेगी आपको। अगर कोई परीक्षा, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो अच्छी संभावनाएं हैं आपको सफलता मिलने के। शत्रु पर विजय मिलेगा इस वर्ष। दाम्पत्य जीवन सुखी रहेगा, सेहत ज़्यादातर आपका अच्छा रहेगा, बस आप पेट का विशेष रूप से ध्यान रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा। इस वर्ष भाग्य बराबर आपका साथ देता रहेगा। विदेश यात्राएं भी, अगर आप पढ़ने के लिए विदेश जाना चाहते हैं तो यह वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, आप जा सकते हैं, सफलता मिलेगी। इस वर्ष ज़्यादातर सब कुछ अच्छा रहेगा आपका। इस वर्ष जो है कौन से महीना आपके लिए अच्छा होगा मैं आपको बता देता हूं। दो, चार, छह और आठ, यह महीना यानी फरवरी, अप्रैल, जून और अगस्त, यह महीना आपके लिए अच्छा होगा। इसमें कोई भी बड़ा कार्य करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, उसमें सफलता मिलेगी। तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस से छब्बीस मार्च दो हज़ार बाईस तक गुरु अस्त रहेंगे, इसमें कोई भी बड़ा शुभ कार्य नहीं किया जाता। इस वर्ष सत्ताईस जून से दस अगस्त तक बहुत अच्छा शुभ रहेगा, इसमें कोई भी बड़ा निर्णय आप ले सकते हैं, आपको सफलता मिलेगा। इस वर्ष छह जनवरी दो हज़ार बाईस से दस जनवरी दो हज़ार बाईस तक शुक्र अस्त रहेंगे, जिसमें कोई विशेष शुभ कार्य न करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। अब हम आपको बताते हैं कि इस वर्ष शनि वक्री कब होंगे, और जब वक्री होंगे तो थोड़ा सा आपके बिजनेस में उतार चढ़ाव आपको दे सकते हैं। उस समय आपको सावधानी रखना है, हनुमान जी की विशेष आराधना करनी है। सात जून दो हज़ार बाईस को शनि वक्री होंगे और बारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को शनि मार्गी होंगे। इसके बीच में थोड़ा सा आपको भाग दौड़ बढ़ सकता है, बाकी सफलता आपको मिलती रहेगी, प्रतिष्ठा विशेष बढ़ेगा और बिजनेस अचानक उन्नति होगी, लेकिन संघर्ष और भाग दौड़ आपका बढ़ सकता है। अब हम आपको बताते हैं कि पूरे वर्ष में ग्रहों की स्थिति क्या होगी? पंद्रह जनवरी तक अष्टमेश मंगल, आपके राशि के मालिक मंगल केतु के साथ होने के कारण आपको थोड़ी सी अड़चने कार्यों में अड़चन डालेंगे और स्वास्थ्य में पेट संबंधी दिक्कत आ सकता है। सोलह जनवरी से पच्चीस फरवरी के बीच आपको अनेक सफलताएं मिलेगी, मन प्रसन्न रहेगा और भाइयों मित्रों से लाभ होगा। प्रॉपर्टी संबंधी आपको सफलता मिल सकती है। आपको छब्बीस मार्च से छह अप्रैल के बीच में अच्छा समय रहेगा। इसमें राजकीय क्षेत्रों में सफलता मिलेगी। अगर आप चुनाव लड़ना चाहते हैं तो आपका बहुत अच्छा समय रहेगा, आप लड़ सकते हैं, उसमें सफलता मिलेगी। और उनतीस अप्रैल से ग्यारह जुलाई के मध्य में आप परिवार में शुभ कार्य होगा, आपको राजकीय क्षेत्रों में सफलता मिलेगी, मुकदमा में आपका विजय हो सकता है। प्रिय दर्शकों, अब हम आपको बताते हैं कि पूरे दो हज़ार बाईस में हर महीने का सूक्ष्म में क्या फल मिलेगा, आप इसको ध्यान से देखिए। आप दो हज़ार बाईस में मेष राशि वालों के लिए जनवरी में नौकरी व्यवसाय में सफलता मिलेगा, विदेश यात्राओं के योग बन सकते हैं और रुके हुए कार्यों में सफलता मिलेगा और समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। फरवरी महीना कैसा रहेगा आपके लिए? फरवरी में विदेश यात्रा के योग, नौकरी व्यवसाय में सफलता, विद्या में सफलता और उन्नति मिलेगी। बस शारीरिक थोड़ा सा कष्ट हो सकता है, आपको सेहत का विशेष ध्यान रखना चाहिए। कैसा रहेगा मार्च आपके लिए? मार्च के महीने में प्रयास से कार्यों में सफलता मिलेगा, मित्रों से लाभ होगा, मन प्रसन्न रहेगा। बस गलत निर्णय से आप कभी कभी मानसिक टेंशन में आ सकते हैं। विशेषकर विद्या में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। कैसा रहेगा अप्रैल आपके लिए? अप्रैल में नौकरी में पदोन्नति होगी, पारिवारिक थोड़ा सा तनाव बना रहेगा। विद्या अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो सफलता मिलेगी, नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो यह महीना आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा, आपको सफलता मिलेगी। अब कैसा रहेगा मई आपके लिए? मई में विद्यार्थियों को अच्छी सफलता मिलेगी, घर में शुभ समाचार होंगे, विवाह इत्यादि मांगलिक कार्य आपके घर में हो सकते हैं। कैसा रहेगा जून? जून के महीने में आपको संतान पक्ष से शुभ समाचार मिल सकते हैं और आपका स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा। कैसा रहेगा जुलाई? जुलाई महीने में भी उच्च व्यापारियों से सफलता, उच्च अधिकारियों से सफलता, मान सम्मान, प्रतिष्ठा और आकस्मिक आपको लाभ हो सकता है। कैसा रहेगा अगस्त? अगस्त के महीने में आपका भाग्योदय होगा, धन का मार्ग बढ़ेगा, नौकरी में उन्नति और प्रोन्नति होने के भी संभावनाएं हैं, मन प्रसन्न रहेगा। कैसा रहेगा सितंबर? सितंबर में घरेलू वातावरण आपका सुखद रहेगा, सफलता मिलेगी, मन प्रसन्न रहेगा और शत्रु पर विजय मिलेगा। कैसा रहेगा अक्टूबर महीना? अक्टूबर के महीने में ऋण की वृद्धि होगी, आप ऋण लेने से बचें तो ज्यादा अच्छा होगा। विद्यार्थियों को किए हुए परिश्रम से अच्छी सफलता मिलेगी और धर्म में आस्था बढ़ेगी, आपको धर्म करने का अवसर प्राप्त होगा आपका।
अब नवंबर कैसा रहेगा आपके लिए? नवंबर के महीने में नवीन कार्य करने के अवसर आपको प्राप्त होंगे। कोई अगर बिजनेस व्यापार आप प्रारंभ करना चाहते हैं तो यह नवंबर का महीना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। कोई क्रय विक्रय आपके लिए बहुत ही अच्छी सफलता दे सकती है। नौकरी व्यवसाय में लाभ होगा, मित्रों से सहयोग मिलेगा और समाज में प्रतिष्ठा बढ़ेगी। कैसा रहेगा आपका दिसंबर का महीना? दिसंबर के महीने में कारोबार में आपको सफलता मिलेगी, पारिवारिक लाभ होगा, उन्नति होगी, घर में मांगलिक कार्य हो सकते हैं और भूमि भवन वाहन से लाभ मिलेगा। मन प्रसन्न रहेगा, दाम्पत्य जीवन सुखी रहेगा। प्रिय दर्शकों, अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल के नीचे दिए हुए नंबरों से संपर्क करके जानकारी ले सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। Shriman Narayan.